हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo में। तो आज हम वीडियो लेकर आए हैं आदिकाल की। तो ये आदिकाल पर मास्टर वीडियो है। इसमें हम आदिकाल से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। इसके अंतर्गत अगली वीडियो में इसके जो कवि हैं उन पर भी वीडियो लेकर आएंगे। तो दोस्तों ये मास्टर वीडियो है, पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। आदिकाल के बारे में हम पूरा ए टू जेड डिटेल में देखेंगे, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसके अलावा चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़, ugcnet की कंप्लीट क्लास, ugcnet के मॉक टेस्ट भी देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आदिकाल की तरफ। आदिकाल, इसे वीरगाथा काल भी कहते हैं। आदिकाल हिंदी साहित्य का इतिहास, जिसका समय है 650 ईस्वी से 1350 ईस्वी। हिंदी साहित्य का इतिहास के विभिन्न कालों के नामकरण का प्रथम श्रेय जॉर्ज ग्रियर्सन को जाता है। किसे जाता है? जॉर्ज ग्रियर्सन को। हिंदी साहित्य के इतिहास का आरंभिक काल के नामांकन का प्रश्न विवादास्पद है। इस काल को ग्रियर्सन ने चारण काल, मिश्र बंधु ने प्रारंभिक काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बीजोपन काल तथा शुक्ल ने आदिकाल वीरगाथा काल, राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल और रामकुमार वर्मा ने संधि काल व चरण चारण काल, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदि काल की संज्ञा दी है। इतिहास, हिंदी साहित्य के इतिहास में लगभग 7वीं शताब्दी से लेकर 14वीं शताब्दी के मध्य तक के काल को आदिकाल कहा जाता है। यह काल आदिकाल डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी से मिला है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस काल को वीरगाथा काल तथा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इस काल को वीर काल नाम दिया है। आदिकाल के आधार पर साहित्य का इतिहास लिखने वाले मिश्र बंधुओं ने इसका नाम प्रारंभिक काल किया और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बीजोपन काल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा में वर्मा ने भी इस काल की प्रमुख प्रवृत्तियों के आधार पर इसको चारण काल कहा है और राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल कहा है। आदिकाल में तीन प्रमुख प्रवृत्तियां मिलती हैं: धार्मिकता, वीरगाथात्मकता व श्रृंगारिकता। आदिकाल का नामकरण किसने क्या कहा? हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रथम काल का नामकरण विवाद नामकरण विद्वानों ने इस प्रकार किया है।
एक तरफ विद्वान है, दूसरी तरफ किस विद्वान ने उसका क्या नाम दिया। पहला है डॉक्टर ग्रियर्सन, उन्होंने चारण काल कहा है। फिर है मिश्र बंधु, उन्होंने आरंभिक काल कहा है। इसके बाद है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इन्होंने इस काल को वीर गाथा काल कहा है। इसके बाद है राहुल सांकृत्यायन, इन्होंने इस काल को सिद्ध सामंत युग कहा है। और फिर है महावीर प्रसाद द्विवेदी, जिन्होंने इस काल को कहा है बीजौपन काल। इसके बाद है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, इन्होंने इस काल को वीर काल कहा है। और फिर है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, इन्होंने इस काल को आदिकाल कहा है। अंत में है रामकुमार वर्मा, इन्होंने इस काल को चारण काल या संधि काल कहा है। आदिकाल भाषा की शैली, आदिकाल में जो भाषा शैली थी वह कैसी थी? आदिकाल में दो शैलियां मिलती हैं, एक डिंगल व दूसरी पिंगल। डिंगल शैली में कर्कश शब्दावलियों का प्रयोग होता है, जबकि पिंगल शैली में कर्णप्रिय शब्दावलियों का प्रयोग। कर्कश शब्दावलियों के कारण डिंगल शैली अलोकप्रिय होती चली गई, जबकि कर्णप्रिय शब्दावलियों के कारण पिंगल शैली लोकप्रिय होती चली गई और आगे चलकर इसका ब्रज भाषा में विगलन हो गया। आदिकालीन साहित्य के तीन सर्वप्रमुख रूप हैं, सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य और रासो साहित्य। आदिकाल के साहित्य के बारे में बात करते हैं। इस समय का साहित्य मुख्यतः चार रूपों में मिलता है। कौन-कौन से रूप हैं? पहला सिद्ध साहित्य तथा नाथ साहित्य, दूसरा जैन साहित्य, तीसरा चारणी साहित्य और चौथा प्रकीर्णक साहित्य। सबसे पहले सिद्ध साहित्य पर बात करते हैं। सिद्धों का संबंध बौद्ध धर्म की वज्रयानी, किसका? बौद्ध धर्म की वज्रयानी शाखा से है। ये भारत के पूर्वी भाग में सक्रिय थे। इनकी संख्या चौरासी मानी जाती है, जिनमें सरहपा, शबरपा, लुईपा, डोम्बिपा, कुक्करिपा, कन्हापा जिन्हें कहते हैं, आदि मुख्य हैं। सरहपा प्रथम सिद्ध कवि थे। प्रथम सिद्ध कवि कौन थे? सरहपा। राहुल सांकृत्यायन ने इन्हें हिंदी का प्रथम कवि माना था। किसे? सरहपा को राहुल सांकृत्यायन ने प्रथम कवि माना तथा सर्वसम्मति से इन्हें हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया गया। इन्होंने जातिवाद और वाम पर प्रवाह किया, देव देहवाद का महिमा मंडन किया और सहज साधना पर बल दिया। ये महासुखवाद द्वारा ईश्वरत्व की प्राप्ति पर बल देते हैं। इन सब में लुईपा का स्थान सबसे उच्च है। तो यह प्रश्न कई बार पूछा गया है, लुईपा का स्थान सबसे उच्च है। बौद्ध धर्म के वज्रयान तत्वों का प्रचार करने के लिए जो साहित्य देश भाषा या जनभाषा में लिखी गई वही सिद्ध साहित्य कहलाता है। यह साहित्य बिहार से लेकर असम तक फैला था। राहुल सांकृत्यायन ने चौरासी सिद्धों के नामों का उल्लेख किया है, जिनमें सिद्ध सरहपा से यह साहित्य आरंभ होता है। बिहार के नालंदा विद्यापीठ इनके मुख्य अड्डे माने जाते हैं। बख्तियार खिलजी ने आक्रम आक्रमण कर इन्हें भारी नुकसान पहुंचाया। बाद में यह भोट देश चले गए। इनकी रचनाओं का एक संग्रह महामहोपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री ने बांग्ला भाषा में बौद्ध गान ओ दोहा के नाम से निकाला है। सिद्धों की भाषा में उलटबासी शैली का पूर्व रूप देखने को मिलता है। इनकी भाषा को संध्या भाषा कहा गया है। तो यह प्रश्न भी पूछा जाता है, सिद्धों की भाषा को संध्या भाषा कहा गया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी द्विवेदी जी ने सिद्ध साहित्य की प्रशंसा करते हुए लिखा है कि जो जनता तात्कालिक नरेशों की स्वेच्छाचारिता पराजय त्रस्त होकर निराश निराशा के गर्त में गिरी हुई थी, उनके लिए इन सिद्धों की वाणी ने संजीवनी का कार्य किया। साधना अवस्था से निकली सिद्धों की वाणी चर्या गीत या चर्या गीत कहलाती है। सिद्ध साहित्य को मुख्यतः निम्न श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। वह श्रेणी कौन कौन सी है नीचे देख लेते हैं। तो पहली श्रेणी है नीति या आचार संबंधित साहित्य, दूसरा उपदेश परक साहित्य, तीसरा साधना संबंधी या रहस्यवादी साहित्य। सिद्धों की साधना धर्म का विस्तृत रूप थी। उन्होंने वामाचार फैलाया। वह अपनी साधना के लिए स्त्री का प्रयोग आवश्यक मानते थे। उस समय बिहार व बंगाल में सास व ननंद द्वारा नई दुल्हन को सिद्धों के आकर्षण से सावधान रहने की शिक्षा दी जाती थी। इनके साहित्य को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सांप्रदायिक शिक्षा मात्र कहा, जिनका बाद में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने खंडन किया था। फिर है नाथ साहित्य।
सिद्धों के महासुखवाद के विरोध में नाथ पंथ का उदय हुआ। नाथों की संख्या नौ है। इनका क्षेत्र भारत का पश्चिमोत्तर भाग है। इन्होंने सिद्धों द्वारा अपनाए गए पंचमकारों का कारों को नकार नकार किया, नारी भोग का विरोध किया। इन्होंने बाह्य आडंबरों तथा वर्णाश्रम का विरोध किया और योग मार्ग तथा कृच्छ साधना का अनुसरण किया। ये ईश्वर को घट घट वासी मानते हैं, ये गुरु को ईश्वर मानते हैं। नाथ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण गोरखनाथ हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण कौन है? गोरखनाथ या गोरक्षनाथ। इनकी रचना गोरखबाणी नाम से प्रकाशित है। गोरखनाथ की रचना गोरखबाणी। नाथ संप्रदाय के उल्लेख विभिन्न क्षेत्र के ग्रंथों में जैसे योग, हठ योग, तंत्र, अवधूत मत या सिद्ध मत, आयुर्वेद, रसायन चिकित्सा, बौद्ध अध्ययन, सहजयान, तिब्बती परंपरा, चौबीस सिद्धों में हिंदी आदिकाल के कवियों के रूप में चर्चा में मिलती है। यौगिक ग्रंथों में नाथ सिद्ध हठ प्रदीपिका के लेखक स्वात्मा राम और इस ग्रंथ के प्रथम टीकाकार ब्रह्मानंद ने हठ प्रदीपिका ज्योत्सना के प्रथम उपदेश में पाँच से नौवें श्लोक में तैतीस सिद्ध नाथ योगियों की चर्चा की है। ये नाथ सिद्ध कालजयी होकर ब्रह्मांड में विचरण करते हैं। इन नाथ योगियों में प्रथम नाथ आदिनाथ को माना गया है, जो स्वयं शिव हैं, जिन्होंने हठ योग की विद्या प्रदान की, जो राजयोग की प्राप्ति में सीढ़ी के समान है। आयुर्वेद ग्रंथों में नाथ सिद्धों की चर्चा रसायन चिकित्सा के उत्पत्तिकर्ता के रूप में प्राप्त होता है, जिन्होंने इस शरीर रूपी साधन को जो मोक्ष में माध्यम है, इस शरीर को रसायन चिकित्सा, पारद और अपभ्रक आदि रसायनों की उपयोगिता सिद्ध किया। पारदादि धातु घटित चिकित्सा का विशेष प्रवर्तन किया था तथा विभिन्न रसायन ग्रंथों की रचना भी की। उपरोक्त कथन सुप्रसिद्ध विद्वान और चिकित्सा महामहोपाध्याय गणनाथ सेन ने लिखा है। तंत्र ग्रंथों में नाथ संप्रदाय नाथ संप्रदाय के आदिनाथ शिव हैं। मूलतः समग्र नाथ संप्रदाय शैव है। शाबर तंत्र में कपालिकों के बारह आचार्यों की चर्चा है। आदिनाथ, अनादि, काल, वीरनाथ, महाकाल आदि जो नाथ मार्ग के प्रधान आचार्य माने जाते हैं।
नाथों ने ही तंत्र ग्रंथों की रचना की है। षोडश नित्या तंत्र में शिव ने कहा है कि नवनाथों जड़ भरत मत्स्येंद्रनाथ, गोरक्षनाथ, सत्यनाथ, चरपटनाथ, जालंधरनाथ, नागार्जुन आदि ने ही तंत्रों का प्रचार किया। बौद्ध अध्ययन में नाथ सिद्ध चौरासी सिद्धों में आते हैं। राहुल सांकृत्यायन ने गंगा के पुरातत्वांक में बौद्ध तिब्बती परंपरा के चौरासी सहज यानी सिद्धों की चर्चा की है, जिसमें से अधिकांश सिद्ध नाथ सिद्ध योगी हैं, जिनमें लुईपाद मत्स्येंद्रनाथ, गोरक्षपा गोरक्षनाथ, चौरंगीपा चौरंगीनाथ, शबरपा शबर आदि की चर्चा है, जिन्हें सहज यानी सिद्धों के नाम से जाना जाता है। हिंदी में नाथ सिद्ध। हिंदी साहित्य में आदिकाल के कवियों में नाथ सिद्धों की चर्चा मिलती है। किसमें? आदिकाल के कवियों में नाथ सिद्धों की चर्चा मिलती है। अपभ्रंश, अवहट्ट भाषाओं के रचनाएं मिलती हैं जो हिंदी की प्रारंभिक काल की हैं। इनकी रचनाओं में पाखंडों, आडंबरों आदि का विरोध है तथा चित्त, मन, आत्मा, योग, धैर्य, मोक्ष आदि का समावेश मिलता है, जो साहित्य के जागृति काल की महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं, जो जनमानस को योग की शिक्षा, जन कल्याण तथा जागरूकता प्रदान करने के लिए था। नाथ पंथ साहित्य। भगवान शिव के उपासक नाथों के द्वारा जो साहित्य रचा गया वही नाथ साहित्य कहलाता है। राहुल सांकृत्यायन ने नाथ पंथ को सिद्धों की परंपरा का ही विकसित रूप माना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय को सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत एवं अवधूत संप्रदाय के नाम से पुकारा है। तो ये चीज़ें भी आप याद रखिएगा। फिर है नाथ साहित्य की विशेषताएं। कौन-कौन सी विशेषताएं थी नाथ साहित्य में? पहला है, इसमें ज्ञान निष्ठा को पर्याप्त महत्व प्रदान किया गया है। फिर इसमें मनोविकारों की निंदा की गई है। इस साहित्य में नारी निंदा का सर्वाधिक उल्लेख प्राप्त है, प्राप्त होता है, नारी निंदा का। फिर है, इसमें सिद्ध साहित्य के भोग विलास की भर्त्सना की गई है। इस साहित्य में गुरु को विशेष महत्व प्रदान किया गया है।
इस साहित्य में हठ योग का उपदेश प्राप्त होता है। इसका रूखापन और गृहस्थ के प्रति अनादर का भाव इस साहित्य की सबसे बड़ी कमजोरी मानी जाती है। मन, प्राण, शुक्र, वाक और कुंडलिनी, इन पांचों के संयमन के तरीकों को राजयोग, हठ योग व वज्रयान, जप योग या कुंडली योग कहा जाता है। इसमें भगवान शिव की उपासना उदात्तता के साथ मिलती है। जैन साहित्य, जैन पुराण साहित्य ऐतिहासिक जानकारी हेतु जैन साहित्य भी बौद्ध साहित्य की ही तरह महत्वपूर्ण है। अब तक उपलब्ध जैन साहित्य प्राकृत एवं संस्कृत भाषा में मिलते हैं। जैन साहित्य के विशेषज्ञ तथा अनुसंधानपूर्ण लेखक अगरचंद नाहटा थे। जैन साहित्य जिसे आगम कहा जाता है, इनकी संख्या बारह बताई जाती है। तो आगम पर कई बार प्रश्न पूछा गया है। आगम, जैन साहित्य जिसे आगम कहा गया है। आगे चलकर इनके उपांग भी लिखे गए हैं। आगमों के साथ साथ जैन ग्रंथों में प्रकीर्ण छह छंद सूत्र, एक नदी सूत्र, एक अनुयोग द्वार एवं चार मूल सूत्र हैं। इन आगम ग्रंथों की रचना संभवतः श्वेतांबर संप्रदाय के आचार्यों द्वारा महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद की गई है। जैन साहित्य के बारह आगम आचरांग सूत्र, दूसरा सूर्यकंडक, तीसरा थापंग, चौथा समवायांग, पांचवा भगवती सूत्र, छठवां न्याय धम्मक हाहो, सातवां उवास गद साओ, आठवां अंतगढ़ साहो, नौवां अणुत्रोवायद साओ, दसवां पढ़ावागरणीय आई, ग्यारहवां विवाग सुयम और बारहवां द्विठीवाय। इन ग्रंथों के आचरांग सूत्र से जैन भिक्षुओं के विधि निषेधों एवं आचार्य विचारों का विवरण एवं भगवती सूत्र से महावीर स्वामी के जीवन शिक्षाओं आदि के बारे में उपयुक्त जानकारी मिलती है, जो इस प्रकार है। पहला औपातिक, दूसरा राज प्रश्नीय, तीसरा जीवाभिगम, चौथा प्रज्ञापणा, सातवां सूर्य प्रज्ञप्ति, छठवां जम्बूद्वीप प्रज्ञप्ति, सातवां चंद्र प्रज्ञप्ति, आठवां निर्यावलिका, नौवां कल्पावंतसिका, दसवां पुष्पिका, ग्यारहवां पुष्पचूसिका, दसवां ग्यारहवां पुष्प व बारहवां वृष्ण दशा। फिर है जैन साहित्य के दस प्रकीर्णन, चतुःशरण, बारह आतुर प्रख्या प्रत्याख्यान, तीसरा भक्ति परिज्ञा, चौथा संस्तार, पांचवा तांदुल वैतालिक, छठवां चंद्रवेद्य, सातवां गणित विद्या, फिर आठवां देवेंद्र स्तव, नौवां वीरस्तव और दसवां महाप्रत्याख्यान। जैन साहित्य के छह छेद सूत्र, पहला निशीथ, दूसरा महानिशीथ, तीसरा व्यवहार, चौथा आचार दशा, पांचवा कल्प और छठवां पंचकल्प आदि। एक नंदी सूत्र एवं एक अनुयोग द्वारा जैन धर्म अनुयायियों के स्वतंत्र ग्रंथ एवं विश्वकोश हैं। जैन साहित्य में पुराण। जैन साहित्य में पुराण। जैन साहित्य में पुराणों का भी महत्वपूर्ण स्थान है। जैन साहित्य में पुराणों का भी महत्वपूर्ण स्थान है, जिन्हें चरित भी कहा जाता है। ये प्राकृत, संस्कृत तथा अपभ्रंश तीनों भाषाओं में लिखे गए हैं। इनमें पद्म पुराण, हरिवंश पुराण आदि पुराण इत्यादि उल्लेखनीय हैं। जैन पुराणों का समय छठी शताब्दी से सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी तक निर्धारित किया गया है। जैन ग्रंथों में परिशिष्ट पर्व, भद्रबाहुचरित, आवश्यक सूत्र, आचारांग सूत्र, भगवती सूत्र, कालिका पुराण आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। इनसे ऐतिहासिक घटनाओं की सूचना मिलती है। भारतीय धर्म ग्रंथों में पुराण। भारतीय धर्म ग्रंथों में पुराण। भारतीय धर्म ग्रंथों में पुराण शब्द का प्रयोग इतिहास के अर्थ में आता है। कितने विद्वानों ने इतिहास और पुराण को पंचम वेद माना है। चाणक्य ने अपने अर्थशास्त्र में इतिवृत्त, पुराण, आख्यायिका, उदाहरण, धर्मशास्त्र तथा अर्थशास्त्र का समावेश किया है। इससे यह सिद्ध होता है कि इतिहास और पुराण दोनों ही विभिन्न हैं। इतिवृत्त का उल्लेख समान होने पर भी दोनों अपनी अपनी विशेषता रखते हैं। इतिहास जहां घटनाओं का वर्णन कर निवृत्त हो जाता है, वहां पुराण उनके परिणाम की ओर पाठक का चित्त आकृष्ट करता है।
सर्गस्य प्रतिसर्गस्य वंशो मन्वन्तराणि च वंशानुचरितान्येय पुराणम पंचलक्षणम। जिसमें सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मानवंतर और वंश परंपराओं का वर्णन हो वह पुराण है। सर्ग, प्रतिसर्ग आदि पुराण के पांच लक्षण हैं। यह उस दोहे का अर्थ है। तात्पर्य यह है कि इतिवृत्त केवल घटित घटनाओं का उल्लेख करता है, परंतु पुराण महापुरुषों के घटित घटनाओं का उल्लेख करता हुआ उनसे प्राप्त फलाफल पुण्य पाप का भी वर्णन करता है तथा व्यक्ति के चरित्र निर्माण की अपेक्षा बीच बचाव में नैतिक और धार्मिक शिक्षाओं का प्रदर्शन भी करता है। इतिवृत्त में जहाँ केवल वर्तमान की घटनाओं का उल्लेख रहता है, वहाँ पुराण में नायक के अतीत और अनागत भावों का भी उल्लेख रहता है, और वह इसलिए कि जनसाधारण समझ सके कि महापुरुष कैसे बना जा सकता है, अवनत से उन्नत बनने के लिए क्या-क्या त्याग, परोपकार और तपस्याएं करनी पड़ती हैं। मानव के जीवन निर्माण में पुराण का बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान है। यही कारण है कि उसमें जनसाधारण की श्रद्धा आज भी यथापूर्व अक्षुण्ण है।
जैन आचार मीमांसा। जैन धर्म के अनुसार आध्यात्मिक विकास की पूर्णता हेतु श्रावक या गृहस्थ धर्म श्रावकाचार्य पूर्वार्ध है और श्रमण या मुनि धर्म जिसे श्रमणाचार उत्तरार्ध। श्रमण धर्म की नींव गृहस्थ धर्म पर मजबूत होती है। यहाँ गृहस्थ धर्म की महत्वपूर्ण भूमिका इसलिए भी है क्योंकि श्रावकाचार की भूमिका में एक सामान्य गृहस्थ त्याग और भोग इन दोनों को समन्वयात्मक दृष्टि में रखकर आध्यात्मिक विकास में अग्रसर होता है। अतः प्रस्तुत प्रसंग में सर्वप्रथम श्रावकाचार का स्वरूप विवेचन आवश्यक है। गोम्मट पंजिका। गोम्मट पंजिका के बारे में देखते हैं। आचार्य नेमिचंद्र सिद्धांत चक्रवर्ती दसवीं शती द्वारा प्राकृत भाषा में लिखित गोम्मट सार पर सर्वप्रथम लिखी गई यह एक संस्कृत पंजिका टीका है। गोम्मट पंजिका एक टीका है। इसका उल्लेख उत्तरवर्ती आचार्य अभयचंद्र ने अपनी मंद प्रबोधिनी टीका में किया है।
इस पंजिका की एकमात्र उपलब्धि प्रति संवत 1560 पंडित परमानंद जी के शास्त्री के पास रही है। इस टीका का प्रमाण 5000 श्लोक हैं। इस प्रति में कुल पत्र हैं जो वो अट्ठानवे हैं। गोम्मटसार जीव तत्व प्रदीपिका, गोम्मटसार जीव तत्व प्रदीपिका यह टीका केशव वर्णी द्वारा रचित है। उन्होंने इसे संस्कृत और कन्नड़, संस्कृत और कन्नड़ दोनों भाषाओं में लिखा हुआ है। जैसे वीरसेन स्वामी ने अपनी संस्कृत प्राकृत मिश्रित, अपनी संस्कृत प्राकृत मिश्रित धावला टीका द्वारा षटखंडागम के रहस्यों का उद्घाटन किया है, उसी प्रकार केशव वर्णी ने भी अपनी इस जीव तत्व प्रदीपिका द्वारा जीव कांड के रहस्यों का उद्घाटन कन्नड़ मिश्रित संस्कृत में किया है। जयधवल टीका, जयधवल टीका आचार्य वीरसेन स्वामी ने धवल धवला की पूर्णता के पश्चात शौरसेनी प्राकृत भाषा में निबद्ध आचार्य गुणधर द्वारा विरचित कसाय पाहुड की टीका जयधवला का कार्य आरंभ किया और जीवन के अंतिम सात वर्षों में उन्होंने उसका एक तिहाई भाग लिखा। तत्पश्चात शक संवत 745 में उनके दिवंगत होने पर शेष दो तिहाई भाग उनके योग्यतम शिष्य जिन सेनाचार्य शक संवत 700 से 760 ने पूरा किया। 21 वर्षों के सुदीर्घ ज्ञान साधना की अवधि में यह लिखी जाकर संवत सात सौ उनसठ में पूरी हुई। आचार्य जिनसेन स्वामी ने सर्वप्रथम संस्कृत महाकाव्य पार्श्वाभ्युदय की रचना में की थी। इनकी दूसरी प्रसिद्ध कृति है महापुराण। उसके पूर्व भाग आदि पुराण के बयालीस सर्ग ही बन पाए थे और दिवंगत हो गए। शेष की पूर्ति उनके शिष्य गुणभद्राचार्य ने की थी। जीव तत्व प्रदीपिका यह नेमिचंद्रकृत चतुर्थ टीका है। तीसरी टीका की तरह इसका नाम भी जीव तत्व प्रदीपिका है। यह केशव वर्णी की कर्नाटक वृत्ति में लिखी गई संस्कृत मिश्रित जीव तत्व प्रदीपिका का ही संस्कृत रूपांतरण है। इसके रचयिता नेमिचंद्र सिद्धांत चक्रवर्ती से भिन्न और उत्तरवर्ती नेमिचंद्र हैं।
ये नेमीचंद्र ज्ञान भूषण के शिष्य थे। ये नेमीचंद्र किसके शिष्य थे? ज्ञान भूषण के शिष्य थे। गोम्मट सार के अच्छे ज्ञाता थे। इनका कन्नड़ तथा संस्कृत दोनों पर समान अधिकार था। यदि उन्होंने केशववर्णी की टीका को संस्कृत रूप नहीं दिया होता तो पंडित टोडरमल जी हिंदी में लिखी गई अपनी सम्यक ज्ञान चंद्रिका नहीं लिख पाते। ये नेमीचंद्र गणित के भी विशेषज्ञ थे। जैन साहित्य के क्षेत्र में जैन साध्वी पूज्य गणिनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माता जी ने बीसवीं सदी में एक कीर्तिमान उपस्थिति किया है। उन्होंने न्याय, व्याकरण, छंद, अलंकार, सिद्धांत, अध्यात्म, काव्य, पूजन आदि सभी प्रकार का साहित्य रचा है। उनकी 250 से अधिक पुस्तकें जम्बूद्वीप हस्तिनापुर से प्रकाशित हुई हैं। छठ खंडागम ग्रंथों पर उन्होंने 16 पुस्तकों की सिद्धांत चिंतामणि नामक संस्कृत टीका लिखकर आचार्य श्री वीरसेन स्वामी की याद को ताज़ा कर दिया है। वर्तमान युग में संस्कृत टीका लिखने वाली मात्र एक ही साध्वी है। इन ग्रंथों की हिंदी टीका उनकी शिष्या प्रज्ञाश्रमणी आर्यिका श्री चंद नामती माता जी ने किया है, जिसकी दस पुस्तकें छप चुकी हैं। उन्हें मंगाकर आप स्वाध्याय कर सकते हैं। संस्कृत की सोलह पुस्तकों पुस्तकें छप चुकी हैं। आगम आगम किसे कहते हैं? भगवान महावीर के उपदेश जैन धर्म के मूल सिद्धांत हैं। जो भगवान महावीर हैं उनके जो उपदेश हैं वो जैन धर्म के मूल सिद्धांत हैं, जिन्हें आगम कहा जाता है। उन्हीं सिद्धांतों को आगम कहा जाता है। वे अर्धमागधी प्राकृत भाषा में हैं। उन्हें आचारांगति बारह अंगों में संकलित किया गया है, जो द्वादशांग आगम कहे जाते हैं। वैदिक संहिताओं की भांति जैन आगम भी पहले श्रुत रूप में ही थे। महावीर जी के बाद भी कई शताब्दियों तक उन्हें लिपिबद्ध नहीं किया गया था। आल्हा छंद आदिकाल। हिंदी साहित्य के आदिकाल में आल्हा छंद बहुत प्रचलित था। यह वीर रस का बड़ा ही लोकप्रिय छंद था। आल्हा छंद वीर रस का बहुत बड़ा ही लोकप्रिय छंद था। दोहा, रासा, तोमर, नराज पद्धति, अरिल्य आदि छंदों का प्रयोग आदि काल में मिलता है। आल्हा मध्य भारत में स्थित ऐतिहासिक बुंदेलखंड के सेनापति थे और अपनी वीरता के लिए विख्यात थे। आल्हा के छोटे भाई का नाम उदल था और वह भी वीरता में अपने भाई से बढ़कर ही था।
जगनिक ने आल्हा खंड नामक एक काव्य रचा था, उसमें इन वीरों के बारह बावन बावन लड़ाइयों की गाथा वर्णित है। उदल ने अपनी मातृभूमि की रक्षा हेतु पृथ्वीराज चौहान से युद्ध करते हुए उदल वीर गति प्राप्त हुए। आल्हा को अपने छोटे भाई की वीर गति की खबर सुनकर अपना अपना आपा खो बैठे और पृथ्वीराज चौहान की सेना पर मौत बनकर टूट पड़े। आल्हा के सामने जो आया मारा गया। एक घंटे के घनघोर युद्ध की के बाद पृथ्वीराज और आल्हा सामने आमने सामने खड़े थे। दोनों में भीषण युद्ध हुआ। पृथ्वीराज चौहान बुरी तरह घायल हुए। आल्हा के गुरु गोरखनाथ के कहने पर आल्हा ने पृथ्वीराज चौहान को जीवन दान दिया और बुंदेलखंड के महायोद्धा आल्हा ने नाथ पंथ स्वीकार कर लिया। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो, मास्टर वीडियो थी। पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे भी बहुत सी इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाली हैं। तब तक के लिए दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।